आज है 22 मार्च, विश्व जल दिवस। आइए देखते हैं प्रमुख तथ्य। सारी दुनिया में उन्नीस सौ तिरानवे से प्रत्येक 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य विश्व के सभी विकसित देशों में स्वच्छ सुरक्षित जल की उपलब्धता सुनिश्चित करवाना है, साथ ही जल संरक्षण के महत्व पर ध्यान केंद्रित करना है। विश्व जल दिवस का इतिहास। विश्व जल दिवस मनाने की अनूठी पहल रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बानवे में आयोजित पर्यावरण तथा विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन द्वारा आयोजित कार्यक्रम में की गई थी। इसके उपरांत उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र ने इस दिन को वार्षिक कार्यक्रम के रूप में मनाने का निर्णय लिया। संयुक्त राष्ट्र ने सुरक्षित पीने के पानी को एक मौलिक अधिकार और जीवन स्तर को सुधारने की दिशा में एक आवश्यक कदम के रूप में घोषित किया है। संयुक्त राष्ट्र ने 2030 तक अपने सतत विकास लक्ष्यों में सुरक्षित और सस्ते पीने के पानी की उपलब्धता सुनिश्चित कराना निर्धारित किया है। सतत विकास 2030 का लक्ष्य सिक्स स्वच्छ जल तक पहुंच एवं स्वच्छता हेतु समर्पित है। संपूर्ण विश्व में जल संकट को दूर करने एवं जलापूर्ति को बहाल करने के साथ जल संसाधनों पर पड़ रहे दबाव यानी बाढ़, सूखा इत्यादि से निपटने हेतु वर्ष 2018 से 2028 तक के दशक को जल कार्यवाही दशक घोषित कर रखा है। विश्व जल दिवस की theme world water day theme, विश्व जल दिवस 2022 की theme ground water making the invisible visible है, यानी भूजल अदृश्य को दृश्यमान बनाना है। विश्व में जल की वर्तमान स्थिति। वर्तमान में इस महामारी के समय में भी पूरे विश्व में तीन अरब से भी ज़्यादा लोगों के पास अब तक हाथ धोने के लिए जल जैसे बुनियादी सुविधाओं का अभाव है। जल संकट से 80 देशों के करीब एक अरब बयालीस करोड़ लोग प्रभावित हैं। उल्लेखनीय है कि इनमें से 45 करोड़ बच्चे हैं। 2050 तक जल संसाधनों पर अत्यधिक दबाव के कारण आधे से अधिक वैश्विक आबादी पर जल संकट का जोखिम होगा। अकेले मरुस्थली से सौ देशों में एक अरब से ज़्यादा लोगों की आजीविकाओं पर खतरा उत्पन्न होने का संकट बरकरार है। जल की भारी कमी से वर्ष 2030 तक 70 करोड़ लोग विस्थापन के लिए मजबूर हो सकते हैं। भारत में जल की वर्तमान स्थिति। विगत कुछ दशकों से देश को तीव्र जल संकट का सामना करना पड़ रहा है। देश के ग्रामीण इलाकों में स्वच्छ पेयजल की स्थिति बेहद गंभीर है।
अठारह पॉइंट नाइन थ्री करोड़ ग्रामीण परिवारों में से केवल थ्री पॉइंट टू थ्री करोड़ यानी सत्रह प्रतिशत नल के पानी का कनेक्शन था। हालांकि जल जीवन मिशन जे जे एम, जिसका उद्देश्य 2024 तक प्रत्येक ग्रामीण परिवार को नल के पानी का कनेक्शन देना एवं इसके तहत 9 करोड़ से अधिक ग्रामीण परिवारों को लाभ मिला है। पांच राज्यों यानी गोवा, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु और तेलंगाना में सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में 100% पेयजल कनेक्शन दिया गया है। उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा जैसे कुछ राज्यों में जलापूर्ति की स्थिति बेहद गंभीर है, जहां पाइपलाइन से आपूर्ति पाँच प्रतिशत से भी कम है। जल प्रबंधन और जल की उपलब्धता के लिए सरकारी प्रयास। राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम एन आर डी डब्ल्यू पी का प्रारंभ, जिसका उद्देश्य प्रत्येक ग्रामीण व्यक्ति को 2022 तक 70 लीटर स्वच्छ जल प्रति व्यक्ति प्रतिदिन उनके घरेलू परिसर के भीतर या 50 मीटर तक की दूरी तक प्रदान करना है। वर्ष 2018 में शुरू हुए स्वजल योजना के माध्यम से ग्रामीण इलाकों में पाइपलाइन से जल आपूर्ति को बढ़ाना। भारत सरकार का लक्ष्य 2022 तक सतही जल आधारित पाइप जलापूर्ति योजनाओं के माध्यम से 90% ग्रामीण आबादी को एक दीर्घकालीन टिकाऊ समाधान के रूप में सुरक्षित पेयजल उपलब्ध कराना है। सरकार जल उपचार तकनीकों को अधिक किफ़ायती और पर्यावरण अनुकूल बनाने के लिए प्रयासरत है। आर्सेनिक या फ्लोराइड प्रभावित ग्रामीण बस्तियों को सुरक्षित पेयजल उपलब्ध कराने के लिए राष्ट्रीय जल गुणवत्ता उपमिशन प्रारंभ है। नीति आयोग द्वारा 2018 में संयुक्त जल प्रबंधन सूचकांक की शुरुआत, जो जल प्रबंधन और जल चक्र के विभिन्न आयामों को मापता है। जल शक्ति मंत्रालय का गठन जल प्रबंधन और जल की उपलब्धता के लिए सरकार की कुछ प्रमुख योजनाएं। कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम, नदी बेसिन विकास कार्यक्रम, नीरांचलन राष्ट्रीय जल संभरण प्रबंधन परियोजना, राष्ट्रीय जल ग्रिड, राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना, नमामि गंगे, राष्ट्रीय जल मिशन, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, अटल भूजल योजना, जल जीवन मिशन, जल शक्ति अभियान। वर्तमान में जल से जुड़ी चुनौतियाँ। भूजल पर लगातार बढ़ती निर्भरता और इसका निरंतर अत्यधिक दोहन है। जल स्रोतों का सूखना, भूजल तालिका में तेजी से कमी, सूखे की पुनरावृत्ति और विभिन्न राज्यों में बिगड़ता जल प्रबंधन।
बंद पड़े बोर पंपों, जलापूर्ति पाइपलाइनों की मरम्मत समय पर नहीं होना, औद्योगिकरण और नवीनीकरण का दबाव, अधिकांश शहरों और लगभग उन्नीस हजार गांवों में भूजल में फ्लोराइड, नाइट्रेट, कीटनाशक आदि का स्वीकार्य सीमा से अधिक मौजूद होना। ग्रामीण भारत में न केवल पेयजल अपर्याप्त है बल्कि देश भर में इसका असंतुलन बहुत व्यापक है। National health fluoride of India 2018 के अनुसार भारत में सूचित किए गए करीब एक चौथाई या चार मामलों में से एक संचारी रोगों की वजह से तथा हर पाँच मौतों में से एक जल जनित रोगों के कारण होती है। दुनिया के तीस देशों में जल संकट एक बड़ी समस्या बन चुकी है और अगले एक दशक में वैश्विक आबादी के करीब दो तिहाई हिस्से को जल की अत्यधिक कमी का सामना करना पड़ेगा। वास्तविक अर्थों में भारत में जल संकट एक प्रमुख चुनौती बन चुका है। एक उत्तम जल प्रबंध प्रणाली को कैसे सुनिश्चित किया जाए? तकनीकों और नवाचारों के साथ भारत की परंपरागत ज्ञान प्रणाली की अंतर्दृष्टि को अपनाकर वर्षा जल संचय को प्रोत्साहित करना, तालाब, check dam, gabion structure, stop dam, सोख्ता गड्ढा, अधोभूमि अवरोधक, रोक बांध, रिचार्ज शाफ्ट और अस्थायी बांध, गली पलंग, नाली अवरोध इत्यादि है। छत पर पर्याप्त वर्षा जल का भूमि जलाशयों में पुनर्भरण एवं जल का संचयन, समुद्र में बह जाने वाले वर्षा का जल का भी संचयन, वर्षा आधारित खेती, प्राकृतिक खेती व सूखा रोधी बीजों के चलन को बढ़ावा, पेयजल के लिए कुशलता से पानी की निकासी व प्रयोग एवं खेतों में सिंचाई के लिए बूंद बूंद सिंचाई तथा फुहारा पद्धति का प्रयोग, रसायन व कीटों का कम प्रयोग करके जल प्रदूषण को रोकना एवं प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देना, जल स्रोतों में कचरा मल मूत्र के निस्तारण को रोकना एवं जल स्रोतों को जीवाणु रहित करना, जल का पुनर्चक्रण, अनुकूलतम प्रबंध और बेहतर आवंटन प्रक्रिया के साथ रिसाव की उच्च दर में कमी लाना, वैकल्पिक संसाधनों को बढ़ाने के लिए मरम्मत, नवीकरण और पुनर्स्थापन आर आर के लिए व्यक्तिगत, सामूहिक और असंस्थानिक प्रयासों को प्रोत्साहित करना। Thank you friends, अच्छा लगता है लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलें।